Hello everyone, Ram net jrf channel में आपका स्वागत है। आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो हमारा पेपर टू है हिंदी साहित्य, उसकी unit- 9 निबंध। इसमें हम आज दूसरा निबंध करेंगे। इससे पहले मैंने एक निबंध करवा दिया है जो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का ही था, दिल्ली दरबार दर्पण। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप उन्हें भी देख लें। तो आज हम देखेंगे भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है, ये भी भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का निबंध है। तो जो ये हमारे पाठ्यक्रम में निबंध लगे हुए हैं ये हमें पढ़ने बहुत ही ज़रूरी हैं, क्योंकि इनसे हमारा एक या दो क्वेश्चन हमारे बनते हैं। तो ये यूनिट हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। तो मैं आपको यहाँ ये निबंध एक नोट्स के रूप में करवा रही हूँ, जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो फ्रेंड्स आइए देखते हैं हमारा निबंध क्या है। तो फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब करें और साथ ही बनी बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो आइए देखते हैं हमारा निबंध क्या है। ये भाग दो है। इस निबंध का प्रकाशन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था। भारतेंदु हरिश्चंद्र का निबंध भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है निबंध दिसंबर सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बलिया के ददरी मेले के अवसर पर आर्य देशोपकारिणी सभा में भाषण देने के लिए भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के द्वारा लिखा गया है। इसमें लेखक ने कुरीतियों और अंधविश्वासों को त्याग कर अच्छी शिक्षा प्राप्त करने, उद्योग धंधों को विकसित करने और सहयोग एवं एकता पर बल देने तथा सभी क्षेत्रों में आत्मनिर्भर होने की प्रेरणा दी है। तो इसके हम जो मेन मेन पॉइंट है वो देखेंगे और निबंध का सार हम देखेंगे। तो ये जो निबंध है ये अठारह सौ चौरासी ईस्वी में लिखा गया और किसके द्वारा लिखा गया ये भी हमें ध्यान रखना है, भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा। तो आगे देखते हैं निबंध का सार। छोटे से नगर बलिया में बहुत सारे मनुष्य को एक बड़े उत्साह से एक स्थान पर देखते हैं, जिसमें रॉबर्ट साहब बहादुर, अबुल फजल, बीरबल, टोडरमल, मुंशी चतुर्भुज सहाय, मुंशी बिहारी लाल आदि इसमें पात्र हैं। तो ये पात्र भी हमें ध्यान रखने हैं, जिसमें रॉबर्ट साहब बहादुर, अबुल फजल, बीरबल, टोडरमल, मुंशी चतुर्भुज सहाय, मुंशी बिहारी लाल आदि इसके मेन पात्र हैं।
आगे देखते हैं, हमारे हिंदुस्तानी लोग तो रेल की गाड़ी की तरह हैं। फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास आदि गाड़ी बहुत अच्छी अच्छी और बड़े बड़े महसूल की इस ट्रेन में लगी हैं, पर बिना इंजन सब नहीं चल सकती। वैसी ही हिंदुस्तानी लोगों को कोई चलाने वाला हो तो ये क्या नहीं कर सकते। आगे देखते हैं, भारतेंदु जी ने अपने इस निबंध में अंग्रेजों का उदाहरण देते हुए कहा है कि विलायत में मालिक जब गाड़ी से उतरकर अपने किसी दोस्त से मिलने जाता है तो उसी समय कोचवान गद्दी के नीचे से अखबार निकालकर पढ़ने लगता है, परंतु भारत में उतनी देर में कोचवान हुक्का पिएगा, व्यर्थ की बातों में अपना समय व्यतीत करेगा। अगला पॉइंट है, लेखक ने भारतीयों में विद्यमान आलस्य की अधिकता को ही उन्नति के मार्ग में बाधक माना है। विदेशी लोग अपने खाली समय का भी सदुपयोग करते हैं, वे अपने क्षण मात्र समय को भी व्यर्थ नहीं गंवाना चाहते। तो जैसे निबंध का नाम ही है भारत वर्षों उन्नति कैसे कर सकता है, तो इसमें भारतेंदु जी ने इसके कारण भी बताए हैं कि किस तरह से भारत उन्नति नहीं कर पाया और किस तरह से भारत उन्नति कर सकता है। दोनों ही चीज़ों पर भारतेंदु जी ने प्रकाश डाला है। लेखक के अनुसार भारतवासियों को ऐसे उपाय करने चाहिए जिससे देश की आमदनी बढ़े और यह आमदनी बढ़े और यह आमदनी अपनी बुद्धि के सार्थक दिशा में लगाए बिना नहीं बढ़ेगी, यानी अपनी बुद्धि को सही दिशा में लगाना होगा जिससे ही हम आगे बढ़ सकते हैं। अगला पॉइंट है, भारतेंदु जी भारतीयों को प्रेरित करते हुए कहते हैं, उठो और जागो तथा जो तुम्हारी उन्नति के मार्ग में बाधक हैं उन्हें निकाल कर फेंक दो। अगला पॉइंट है, उन्होंने निबंध में बताया सब उन्नतियों का मूल धर्म को बताया है और कहा कि सबसे धर्म की ही उन्नति होनी चाहिए, यानी सबसे पहले हमें धर्म की ही उन्नति करनी चाहिए। अगला पॉइंट है, जब प्रत्येक क्षेत्र में कल्याणकारी भावना को ध्यान में रखकर कार्य किया जाएगा तभी सभी की समान रूप से उन्नति होगी। अगला पॉइंट है, धर्म और आचरण का अर्थ है जिसमें समाज और राष्ट्र का कल्याण हो। हिंदू, जैन, मुसलमान आपस में प्रेम से रहिए, जाति पाति का भेदभाव खत्म करो और सबका आदर करो। अगला पॉइंट है, भारतेंदु जी ने आपसी एकता भाईचारा स्थापित करने पर अत्यधिक जोर दिया है। भारतेंदु जी का मानना है कि इसके बिना भारतवर्ष की उन्नति नहीं हो सकती। अगला पॉइंट है, भारतीयों में ज्ञान तथा आत्मविश्वास का अभाव है, जिसके कारण भारत सदा छोटी छोटी वस्तुओं के लिए दूसरे दूसरे देशों पर निर्भर रहते हैं।
अगला पॉइंट है, राष्ट्र के विकास के लिए अपनी भाषा तथा अपने देश में निर्मित वस्तुओं का उपयोग आवश्यक है। इन सभी चीज़ों से भारतवर्ष की उन्नति हो सकेगी। तो ये सारा हमारा निबंध का सार था, जिसमें भारतेंदु जी जो भारत की जनता है उसको जगाने की कोशिश कर रहे हैं कि आलस्य छोड़ो और अपना कर्म करो और धर्म को सबसे श्रेष्ठ मानो, जिससे भारत की उन्नति हो सकती है। अब आगे इसमें कुछ महत्वपूर्ण कथन दिए गए हैं, वो भी हम देख लेते हैं। ये कथन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो पहला कथन है, हमारे हिंदुस्तानी लोग तो रेल की गाड़ी है। दूसरा, तुम्हें गैरों से कब फुर्सत, हम अपने गम से गम से कब खाली, चलो बस हो हो मिलना, न हम खाली न तुम खाली। तो ये सारे पॉइंट हमें याद रखने हैं। अगला पॉइंट है, तीन मेंढक एक के ऊपर एक बैठे थे, ऊपर वाले ने कहा जोक शोक, बीच वाला बोल गम सम, सब नीचे वाला पुकारा जी गए हम। अगला पॉइंट है, भागवत में एक श्लोक दिया गया है, नर नर देहे माधा सुलभम सुदुर्लभम पलवम सुकल्पम गुरुकर्णा धारम मायानुकूलन तपः सवत्रित पुआम भव भवविधि न तरेत सह आत्मा। तो ये भी हमें याद रखना है कि ये श्लोक भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है उसमें दिया गया है। आगे एक मलूकदास का भी दोहा है जो आलसियों के लिए कहा है कि अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मलूका कही गए सबके दाता राम। अगला पॉइंट है, अब की चढ़ी कमान को जाने फिर कब चढ़े, जिन चुके चहु आज इके मारे इके सर। तो ये पृथ्वीराज चौहान के बारे में भी इसमें बताया गया है, जिसमें चंद बरदाई पृथ्वीराज चौहान को कहते हैं। अगला है, शौक तिल्फी से मुझे गुल की जो दीदार का था, न किया हमने गुलिस्तां का सबक याद कभी। अगला पॉइंट है, भाइयों अब तो नींद से जागो, अपने देश की सब प्रकार से उन्नति करो, जिससे में तुम्हारी भलाई हो वैसी ही किताब पढ़ो, वैसे ही खेल खेलो, वैसा बातचीत करो, परदेशी वस्तुओं वस्तु और परदेशी भाषा का भरोसा मत करो और अपनी भाषा में उन्नति करो। तो ये भारतेंदु जी का ये कथन है। अगला आगे देखते हैं, इस संबंध इस निबंध के प्रमुख शीर्षक भी मैंने इसमें बताए हैं, जिससे आपको और भी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो इसमें पहला है अमीरों की सोच पर व्यंग किया गया है। दूसरा है देश की उन्नति कैसे हो सकती है ये बताया गया है। तीसरा पॉइंट है स्वदेशी वस्तुओं और भाषाओं को अपनाने के लिए कहा गया है। चौथा है आलस्य का त्याग। तुलसी भारतेंदु जी कहते हैं कि आलस्य का त्याग करो और इसी आलस्य के लिए उन्होंने मलूक दास जी का दोहा भी कहा है। अगला पॉइंट है शिक्षा और उद्योग धंधों का विकास करो और यानी अपनी शिक्षा में आगे बढ़ो और उद्योग धंधे लगाओ जिससे जो बेरोजगार हैं उन्हें रोजगार मिले। अगला पॉइंट है आपसी बैर भाव को छोड़ो। और सातवां है धर्म की उन्नति जरूरी है, यानी धर्म की उन्नति होगी तो भारतवर्ष अपने आप ही उन्नति करेगा। और आठवां पॉइंट है जाति पाति का भेद मिटाओ, यानी कोई छोटा बड़ा नहीं है, सभी समान हैं और सभी का आदर करो। तो ये निष्कर्ष इन इस जो निबंध है उसका निष्कर्ष ये निकला है। ये ये पॉइंट इस निबंध में दर्शाए गए हैं। तो फ्रेंड्स, आज हमने भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है निबंध किया। अगर आप ये अपनी नोटबुक में नोट्स के रूप में इन सबको आप लिख कर याद करेंगे तो आपको एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अगर इससे कोई भी क्वेश्चन बनता है इस निबंध से तो आपका वो गलत नहीं होगा। तो आप इसके इनके नोट्स भी बना लें, इनको अपनी नोटबुक में लिख लें, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए इम्पोर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तो ये जितने भी ग्यारह निबंध हैं ये मैं आपको एग्ज़ाम होने से पहले आपको करवा दूंगी, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपका कोई भी डाउट या आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो भी स्टूडेंट्स हिंदी साहित्य से net jrf की तैयारी कर रहे हैं सभी को इन वीडियोज़ का लाभ पहुँचे। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। Thank you.